नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका mukulstudy में। आज का हमारा टॉपिक है मैथ। मैथ में हम पढ़ेंगे सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज के बारे में। ओके, देखिए दोस्तों, ये धमाका सीरीज चल रही है UPSI EXAM के लिए। इससे पहले दो वीडियो मैंने हिंदी के अपलोड कर दिए, तो उसको जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। ओके दोस्तों, ठीक है, चलिए देखिए, साधारण ब्याज का फार्मूला होता है, साधारण ब्याज को शॉर्ट फॉर्म में एस आई बोलते हैं। S I equal to P R T upon hundred, यानी कि P into R into T upon hundred, जिसमें एस आई क्या हो गया यहाँ पे साधारण ब्याज, पी क्या हो गया प्रिंसिपल, इसे हम मूलधन कहते हैं, मूलधन। आर क्या हो गया रेट हो गया यानी कि दर, और टी क्या हो गया टाइम यानी कि समय। ठीक है दोस्तों, इसमें एक मिश्रधन होता है, मिश्रधन जिसे अमाउंट कहते हैं, ए से डिनोट करते हैं। ठीक है, किससे करते हैं, ए से डिनोट करते हैं। ठीक है दोस्तों, यही फार्मूला है एस आई का। यहाँ से P R T upon hundred, अगर आपको टाइम पूछेगा तो यहाँ से आप टाइम भी निकाल सकते हैं और रेट भी निकाल सकते हैं और मूलधन यानी कि प्रिंसिपल भी निकाल सकते हैं इसी एक फार्मूले से। ठीक है, चलिए क्वेश्चन के माध्यम से देखते हैं कैसे ये होगा। ओके, एक बार फार्मूला लिख लीजिए आप। देखिए, एस आई इक्वल टू मूलधन गुणे दर गुणे समय बट्टा हंड्रेड, ये फार्मूला है, इसको याद रखिएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, कितने समय में बयालीस सौ पचास रुपया आठ परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर छप्पन सौ दस हो जाएगा। क्वेश्चन ये कह रहा है कितने समय में, यानी कि हमें समय पूछ रहा है, टाइम पूछ रहा है। ओके, बयालीस सौ पचास रुपया यानी कि बयालीस सौ पचास क्या हो गया यहाँ पे मूलधन हो गया, आठ परसेंट वार्षिक दर, दर क्या हो गया, रेट क्या हो गया आठ परसेंट दर से साधारण ब्याज, हमें देखिए साधारण ब्याज निकालना है यहाँ से, पर छप्पन सौ साठ रुपया हो जाएगा, यानी कि छप्पन सौ साठ क्या हो जाएगा आपका मिश्रधन हो जाएगा। ओके, तो दोस्तों देखिए सबसे पहले यहाँ पे साधारण ब्याज निकालेंगे, जिसमें देखिए इसमें मूलधन दिया और मिश्रधन दिया है। यहाँ से साधारण ब्याज का फार्मूला नया होगा, साधारण ब्याज equal to A minus P, यानी कि मिश्रधन माइनस मूलधन। तो ए कितना है छप्पन सौ दस और पी कितना है बयालीस सौ पचास। ये देखिए नीचे फार्मूला है आपका, साधारण ब्याज इक्वल टू मिश्रधन माइनस मूलधन, A minus P S I equal to, ठीक है।
ओके, देखिए एस आई यानी कि मिश्रधन कितना है छप्पन सौ दस और मूलधन कितना है बयालीस सौ पचास। जब हम माइनस करेंगे तो क्या आएगा, तेरह सौ साठ आएगा। जब इन दोनों को माइनस करेंगे तेरह सौ साठ आएगा। और क्वेश्चन में क्या पूछ रहा था, समय पूछ रहा था। तो समय का फार्मूला होता है साधारण ब्याज गुणे सौ बट्टा मूलधन गुणे दर, जहाँ पे साधारण ब्याज कितना है तेरह सौ साठ है, मूलधन कितना है आपका बयालीस सौ पचास है और दर कितना है आठ है। देखिए यहाँ पे पुट कर दिया हूँ, ठीक है। जब इसको सॉल्व हम करेंगे तो जब सॉल्व करेंगे तो पूरा जब काटेंगे तो क्या आएगा फोर, यानी कि समय कितना आ जाएगा फोर, फोर वर्ष, यानी कि चार वर्ष, ठीक है, ऐसे ही है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए अगला क्वेश्चन है, किस वार्षिक दर प्रतिशत, प्रतिशत से पच्चीस सौ रुपया साधारण ब्याज पर चार वर्ष में तैंतीस सौ हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन ये कह रहा है किस वार्षिक दर, यानी कि हमें क्या पूछ रहा है, अब दर पूछ रहा है, रेट पूछ रहा है, ठीक है, आर पूछ रहा है। पच्चीस सौ रुपया, पच्चीस सौ क्या हो गया, पी मूलधन हो गया, प्रिंसिपल हो गया। साधारण ब्याज पर चार वर्ष, समय कितना दिया है चार वर्ष, तैंतीस सौ हो जाएगा, यानी कि मिश्रधन ए जो होगा कितना हो गया तैंतीस सौ। तो यहाँ पे फिर वही होगा, साधारण ब्याज हम निकालेंगे सबसे पहले, क्या होगा फार्मूला, साधारण ब्याज इक्वल टू मिश्रधन माइनस मूलधन, ये वाला। ओके, देखिए तो साधारण ब्याज इक्वल टू मिश्रधन माइनस मूलधन। अब यहाँ पे आपका मिश्रधन कितना दिया था, देखिए तैंतीस सौ, तैंतीस सौ दिया है ना। देखिए यहाँ पे मिस्टेक हो गया क्वेश्चन में, आपका मिश्रधन कितना दिया है यहाँ पे तैंतीस सौ, तो तैंतीस सौ माइनस पच्चीस सौ जब करेंगे मूलधन में से तो आपका क्या आएगा आठ सौ, ठीक है। तो आठ सौ क्या आ गया आपका साधारण ब्याज आ गया। और हमसे क्या पूछ रहा था, रेट बताओ। तो दर निकालने के लिए दर का फार्मूला होता है साधारण ब्याज गुणे सौ बट्टा मूलधन गुणे समय। अब इसमें मान पुट कर देंगे, साधारण ब्याज क्या आया था आठ सौ, तो आठ सौ मैंने पुट कर दिया, सौ है, मूलधन कितना दिया है पच्चीस सौ, तो पच्चीस सौ पुट कर दिया, समय कितना चार वर्ष। तो देखिए यहाँ जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे देखिए पच्चीस से कितनी बार में जाएगा ये, पच्चीस तिहाई पचहत्तर, ठीक है, बच गया कितना पचास, यानी कि आपका दो बार में, ठीक है। तो बत्तीस आ गया और चार से बत्तीस काटिए, चार बट्टे बत्तीस, आठ परसेंट। तो दर कितना आ गया आठ परसेंट। ओके दोस्तों, है ना आसान क्वेश्चन।
ओके, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है, कितनी राशि पर पाँच परसेंट वार्षिक दर से निवेश करने पर सात वर्ष आठ महीने में पाँच सौ पचहत्तर ब्याज मिलेगा? क्वेश्चन बढ़िया क्वेश्चन है। कह रहा है कितनी राशि पर, यानी कितनी राशि पर, हमें क्या पूछ रहा है, हमें क्या पूछ रहा है, मूलधन पूछ रहा है, पी पूछ रहा है, ठीक है। क्या पूछ रहा है, पी पूछ रहा है। पाँच परसेंट वार्षिक दर से, यानी कि दर कितना दिया है, पाँच परसेंट, निवेश करने पर सात वर्ष आठ महीना, समय क्या दिया है, सात वर्ष आठ महीना। साधारण ब्याज, देखिए साधारण ब्याज क्या दे दिया है, पाँच सौ पचहत्तर। हमें क्या निकालना है, मूलधन निकालना है, ठीक है। ओके, तो देखिए यहाँ पे आप समय का क्या करेंगे, समय कितना था, सात वर्ष आठ महीना था, तो ठीक है सात गुणे, इसको भी महीने में चेंज कर लिए साल में, सात गुणे आठ बट्टा बारह महीनों का एक साल होता है, तो बारह से क्या करेंगे, भाग दे देंगे, ठीक है। बारह से क्या करेंगे, भाग दे देंगे। तो जब भाग देंगे यहाँ से कितनी बार में जाएगा, दो चौके आठ, दो छक्के बारह, यहाँ पे दो दूनी का चार, दो तिहाई छः, तो यानी कि सात सही दो बट्टा तीन, क्या आ जाएगा, सात सही दो बट्टा तीन। जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें सात त्रिक की इक्कीस, इक्कीस दो तेईस, तेईस बट्टा तीन ये आएगा। समय कितना आ गया, तेईस बट्टा तीन। अब मूलधन हमसे पूछ रहा था, तो मूलधन का फार्मूला होता है दोस्तों, साधारण ब्याज गुणे सौ बट्टा दर गुणे समय। क्या होता है, मूलधन गुणे, मूलधन इक्वल टू साधारण ब्याज एस आई गुणे सौ upon R into T. Okay, ठीक है। आगे देखिए, मान पुट कर दीजिए इसमें, तो साधारण ब्याज कितना है, पाँच सौ पचहत्तर, पुट कर दिया गुणे सौ। अब देखिए आपका तेईस बट्टा तीन था दर ना, तो यहाँ पे दर को पहले यहाँ पाँच सौ पचहत्तर गुणे सौ क्या होगा, सौ बट्टा, देखिए दर कितना है आपका, पाँच है, समय कितना दिया था, तेईस बट्टा तीन, तेईस बट्टा तीन। तो देखिए तीन ऊपर चला जाएगा, तीन ऊपर जाएगा तो यहाँ पे गुणा हो जाएगा, ठीक है। यही चीज़ यहाँ पे हुआ है। जब इसको हम सॉल्व करेंगे यहाँ पे, जब इसको काटेंगे तो क्या आएगा आपका मूलधन पंद्रह सौ, जब काटेंगे तो क्या आएगा पंद्रह सौ। ठीक है दोस्तों, ये तीन क्वेश्चन थे। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दें, आपको क्वेश्चन अच्छा लगा होगा, ठीक है। ऐसे धीरे धीरे करके एक एक हम लेक्चर मैथ का और क्या कहते हैं हिंदी का पूरा कर लेंगे, ठीक है। और एसआई EXAM के लिए मूल विधि के भी क्वेश्चन होंगे जो हम टेस्ट के माध्यम से उसको देखेंगे, ठीक है। ओके दोस्तों, शेयर कर दीजिए। Thank you.